करने लेकर आया हूँ और आज हम डिसकस करने वाले हैं यहां पर analytic geometry तो analytic geometry discuss करने से पहले सबसे पहले हम यह discuss करेंगे कि analytic geometry से कितना portion NDA में आता है आपको कितना पढ़ना है और उसके आधार पर हम आगे बात करेंगे सबसे पहले geometry की बात करते हैं geometry में जब भी आप आएंगे जरा देखते हैं यहाँ पे NDA के paper में आप सब कुछ जितना भी knowledge है, उसके हिसाब से 120 questions 300 marks के आते हैं, ठिक, अब इन 300 marks में से 20 questions जो हैं, जो हम आज सीरीज शुरू करने वाले हैं, उसमें 20 questions सिर्फ analytic geometry से आते हैं, सिर्फ और सिर्फ analytic geometry से 20 questions आएंगे, जो कि approximate 50 marks के भूत हैं, तो अब कितनी importance है, यह आप समझ रहे होंगे, 50 marks is a very good number, अगर आप NDA में 99, 99 का फेर जहां पर है, 99 का फेर जहां पर है NDA में, वहाँ पे आपको अगर 50 marks मिल जा रहा हैं, सिर्फ geometry से, तो बहुत अच्छी बात है, और geometry एक ऐसा topic है, कि अगर आपको समझ में आ गया, एक बार आपका concept clear हो गया, तो आपको ज्यादा उसमें बार बार उसको रटने की जरुरत नहीं पड़ेगी, बार बार उसमें याद करने की जरुरत नहीं पड़ेगी, और यह जरुरत नहीं पड़ेगी कि आप इसको कुछ हो मत, बहुत ज्यादा चीजे हैं, लेकिन हमको क्या पढ़ना है वो important, बहुत कुछ पढ़ा लेकिन कुछ नहीं आया, तो अब वही पढ़ेंगे जो हमको लग रहा है, संभावित है कि यह paper में आएगा, तो चलिए देखते हैं जरा, 99 क्यों बोला है, यह समझ में आ सास होंगे, तो सब 99 का फेर है मैथ में, और कुछ नहीं है, तो अब हम आगे सुरू करने वाले हैं अपना, तो सबसे पहले geometry मे, geometry word ही जो है न, यह एक संस्कृत word से लिया गया है, जो कि ज्यामिती word से लिया गया है, ज्यामिती word से लिया गया है, और यह संस्कृत word ज्यामि एक एक चीज लिंग्ड है जोमेट्री से, even modern physics कहती है कि the dance of Shiva is not just the dance of Shiva, it's a dance of cosmic particles, है ना, cosmic subatomic particles का dance है, Shiva का जो dance है, तो that is geometry, हर जगा जोमेट्री है, एक एक जगा पर जोमेट्री है, आप, आपकी body geometrical है, है ना, आपकी दो आइस है, देखो एक दम human body geometrical है, एक तरीके से, तो सब कुछ यहाँ पर जोमेट्री ही है, everything is geometry, तो जोमेट्री का concept सुरू कहां से करें, कहां से start करें, और कहां तक जाना है, यह बहुत बड़ी बात है, तो आईए, थोड़ा-थोड़ा इसमें से हम देखेंगे, आपके लेबल पर चलके, उसको और उपर लेबल तक पहुच अब मुझे लग रहा है कि पता होना चाहिए, तो अगर यह सारी चीज़ें आपको पता हैं, तो अच्छा बताइए, define करें, अगर आपको मैंने कह दिया, कि what is line, क्या आप define कर सकते हैं, अगर मैंने कह दिया, कोई भी geometrical figure, circle, क्या है circle, तो क्या आप define कर सकते हैं, तो आई ए सकते हैं, कुछ ऐसा होता है, q ठीक है, सब को पता है, यह cube है, अब इस cube की बात कर रहे हैं, तो हमको पता इसमें length, bread, type, तीनों आपस में बराबर होगी, सब को पता है, तो एक ऐसा figure, जिसमें length, bread, type तीनों आपस में बराबर है, तीनों वो क्या है, q. क्यूब से डिषाईमेंशनल में आए तो आपको क्यूब पता है तो इसका inventory पता हो गा तभी आपको क्यूब पता होगा तब आपको क्यूब पता होगा चलिए ए-ग-ड़्य फ अब आपको स्कॉायर पता है तो स्कॉायर कैसे बना है चार लाइन से मिलके बना है चार लाइन से मिलके बना है तो आपको लाइन भी पता होगी इसका मतलब है कि आपको इस्ट्रेट लाइन भी पता होगी अच्छा हाँ सर बिलकुल पता है हम बच्पन से लाइन बनाते आ रहे है बहुत अच्छा अच्छा डाइग्राम बनाया है हमने तो line पता है तो अच्छा line कैसे बनी अब मेरा question है कि line कैसे बनी तो चलो इसका answer मैं बता देता हूँ line बनी है points उसे मिल करके बहुत सारे points को ऐसे से एक join कर दिया या 2 points को भी join करोगे कि इन ही भी 2 points को आपको join करोगे तो कैसे बन जाएगी? line बन जाएगी मतलब अगर आपको line पता है तो इसका point पता होगा बिलकुल सही बात है आपको क्या पता होगा? point पता होगा अब अगर आप चाहें तो point हमको define करके बता दीजे जो लोग भी point define कर देंगे actual में वो बहुत ही जादा good students है, bright students है कि point क्या होता है आपको point जो define करने का तरीका है वो अब क्या है point? अगर किसी से पूछ ले जाए point क्या है? कहीं exist करता है? कहीं देखा है तुमने point अपने जीवन में? तो point एक ऐसी चीज है जो किसी ने नहीं देखी अगर मैं किसी से क्या दूँ तो कोई 10 cm की line ड्रॉ करो तो क्या कोई बच्चा 10 cm की line ड्रॉ कर सकता है? मेरा question है कि कोई 10 cm की line ड्रॉ कर सकता है तो अगर इसका मैं उत्तर दूँ तो मैं यह कहूंगा कि 10 cm की line कोई perfectly ड्रॉ नहीं कर सकता है क्योंकि आप जिस pen से ड्रॉ कर रहे हैं उसकी निप भी 0.5 mm है तो आप जब scale से 10 cm खीच रहे हैं तो at exactly border पर 0.5 आगे पीछे होगा 0.5 mm दोनों तरफ कुछ ना कुछ distance और पतला pen ले लिजे 0.25 का ले लिजे लिए नहीं खीच सकते क्योंकि जो हमारा base है जो point की बात कर रहे हैं उसका कोई dimension ही नहीं है कितनी मजे की बात है कि पूरा universe चल रहा है जो मेटरी से हम सारे figures पढ़ रहे हैं even point पढ़ रहे हैं even line पढ़ रहे हैं even सब कुछ पढ़ रहे हैं पर जो base point ही है वही define नहीं है कोई point ही नहीं define कर पाया आस्ता कि what is point तो लोगों ने कह दिया it is a dimensionless quantity इसका कोई dimension नहीं है यह एक imaginary concept है तो जितने भी figures हम आप बना रहे हैं line, square, cube, circle जितना भी आप बनाएंगे जितना geometrical figure आप बना रहे हैं सबका starting point क्या है एक point है और वो point ही defined नहीं है that is imaginary point imaginary है इसका concept एक imagination है तो यह जो पूरी geometry चल रहे है यह कहां से सुरू हुई एक point से सुरू हो रहे है एक bind से सुरू हो रही है और यह bind हमारे लिए इतना important है कि अगर हम इसको imagine कर लेंगे तो हम पूरे universe की geometry बता दे रहे हैं हम यह भी बता दे रहे हैं कि solar system है उसमें earth और sun के बीच का distance कितना है even सब कुछ define कर दे रहे हैं लेकिन point जब हम imagine कर लेंगे तब ही यह काम कर पाएंगे तो अब हम एक imagination से geometry आपकी शुरू करना चाहते हैं हम मान लेते हैं कि एक point है वो exist करता है कहीं जिसकी हम कलपना नहीं कर सकते हैं ठीक है तो अब जब हम मान ले रहे हैं कि एक बिंदू है हमारे पास तो point कैसा है point है dimensionless या फिर imaginary कह सकते हैं हम मान ले रहे हैं कि एक point है तो अब जब हमने एक बिंदू मान लिया किसी भी plane पर किसी भी coordinate axis के लॉंग हम कोई भी एक point मान ले रहे हैं तो point का position define करना अगला हमारे पास barrier यह है कि point का position क्या होगा position ऐसे ही जैसे अगर आप से पूछा जाए तो इस समय आप कहा है तो मान लिजी आप इस समय प्रियाग राज की पावन धरती पर है तो अगर आप प्रियाग राज की पावन धरती पर है तो आप अपने आपको किसी से relate कर रहे हैं किस चीज से relate कर रहे हैं आप प्रियाग राज के reference में बता रहे हैं कि हम प्रियाग राज में ठीक है इसी तरीके से अगर आप से कोई बाहरी कंट्री का पूछेगा अधर कंट्री का तो आप बताएंगे इंडिया में है तो आपको एक reference point चाहिए अपनी position बताने के लिए है ना एक reference point चाहिए इसी तरह से कोई बिन्दू है कोई point है ये कोई point है तो इसको कुछ reference चाहिए ना कि इस point का position कैसे define किया जाए तो इसके लिए जो reference है वो है coordinate axises coordinate axises अब ये coordinate axis अभी हम two dimensional geometry के बात कर रहे हैं तो वहाँ पर coordinate axises क्या-क्या होती है तो these are x y plane ये x axis horizontal lines है x x dash define करते है y y dash define करते है vertical lines और ये जो दोनों का intersection ये जो point है इसको हम कहते है origin this is origin origin का जो coordinate होता है उसको हम लिखते है 0,0 क्या लिखते है 0,0 अब कोई भी point कहीं पर भी coordinate axis के reference में अगर हम लिख दे माल लिजे ये कोई point P है इसको P point बता रहे हैं तो इस point के जो position होगी तो इस point पे हमको origin से पहुँचना है तो origin से पहुँचने का क्या तरीका है देखिए x axis पर जितना distance ये दूर होगा इतना चलेंगे माल लिजे ये है x axis पर हम कह रहे हैं x distance चल रहा है कितना distance चल रहा है x distance चल रहा है कि x axis पर x distance चल फिर उसके बाद y axis पर y distance चल तब हम इस point पर पहुच गए x, y point पर पहुच गए तो इसको x, y coordinate लिखते हैं जहां पर P point का coordinate क्या है x, y ये ordered pair है पहले x बाद में y अब बात करेंगे अगर इस point पर क्या पहुचने का कोई और तरीका हो सकता है ये बिंदु कहीं भी हो, यहां इधार, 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 कहीं भी हो तो इस point पर पहुचने का क्या और तरीका हो सकता है विल्कुल हो सकता है, इस point पर पहुचने के आजसल में कई तरीके हो सकते हैं लेकिन अभी फिलाल coordinate axis हम discuss कर रहे हैं, x axis पर x distance, y axis पर y distance, ठीक है, अब इस coordinate axis की बात कर रहे हैं, जब हम तो इसमें 4 quadrant होते हैं, यह अगर इस point को O नाम दे दें, x, o, y, पहला quadrant है, first quadrant, x, o, y, x, o, y, जो पहला quadrant है, यह हमें इसा plus plus होता है, मतलब all positive, इसके अंदर जो भी value होगी, वो सारी positives होगी, तो इसकी sign भी यहां लिखते चल रहे हैं, यह प्लस प्लस, ठीक है, उसके बाद second quadrant की बात करें, तो x dash, o, y, यह second quadrant है, x dash, o, y, इसका जो sign होगा, देखो, इधर x axis positive होता है, इधर x axis negative होता है, तो minus plus, इसका जो sign हो जाएगा, minus, plus हो जाएगा, यहां लिख भी देते हैं, plus, plus, minus, plus, third quadrant में इसी तरह माइनस माइनस होता है, last quadrant में plus माइनस होता है, ठीक है, sign आपको याद रखना पड़ेगा, third quadrant की बात करें, third quadrant की बात करें, तो third quadrant क्या है, x dash, o, y dash, x dash, o, y dash, और इसमें दोनों negative होता है, इसी तरीके से आप fourth quadrant लिख दीजिए, x, o, y dash, और इसमें x axis positive, y axis negative होती, तो यह है हमारा coordinate system, rectangular coordinate axis है, x axis, y axis, जहाँ पर किसी point की position हमने define कर दी है, ठीक है, अब अगर मालीजे, यह point इधर कहीं पर है, यहाँ पर, तो इसका x coordinate क्या होगा, minus होगा, तो minus x, y हो जाएगा, अगर third में है कहीं, तो यह point हो जाएगा, minus x, minus y, और last में अगर कहीं है, तो x, minus y हो जाएगा, क्योंकि sine कहा है, plus minus, x वाला plus है, y वाला minus है, तो इस वज़ा से चारो coordinates में जो point है, वो कैसे define करेंगे, यह हमने बता दिए, अगर यह base आपका clear है, point क्या है, अगर position आप point की define कर पा रहे हैं, तो इसी से हम तार से तार जोड कर, आगे आपको उस पूचा देंगे, जहां आप पहुचना चाहते हैं, हम पूरी geometry इसी के basis पर लेकर चलेंगे, अगर ये बात अभी आपको समझ में आ गई है, तो इसके आगे जो कुछ भी पढ़ाएंगे हम, आप एकदम जोडते हुए चले जाएंगे यहां से, आपको 1% की कहीं दिक्कत न एक line बनती है, तो हम यहीं बताने वाले आपको की line क्या होती है, तो join of two points होता है, दो points को, join of two distinct points, कोई भी दो distinct points हों, कहीं पर भी हों, उनको आप join करेंगा, तो हमेशा एक straight line बनेगी, बनेगी ना, कहीं पर भी कोई दो points हो, मान लिए यह कोई point P है, जिसका coordinate लिख रहे हैं x1, y1 मतलब इसकी position है rectangular axis पे कोई एक point Q है x2, y2 तो इन दोनो points को अगर आप join करेंगे तो एक straight line बनेगे तो अब देखिए हमको अगर point समझ में आगे है तो straight line बहुद आसान है एकड़ दो points को join करोगे तो क्या बनेगा straight line बनेगा तो इन दो points के बीच की distance अगला हमारा जो target है कि इन दो points के बीच की distance कैसे निकालेंगे तो उसके लिए है हमारे पास distance formula distance formula distance formula क्या कहता है कोई दो points हो P और Q जिसके coordinates x1, y1 x2, y2 हो तो दोनो points के बीच की जो distance P Q है इस distance को लिखते है under root of x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का whole square तो अब इन दो points के बीच की distance आ जाएगी P Q जो distance है ये D कह दे हम तो ये जो distance D है इस formula से हम लिख सकते है एक example मान लीजे कोई एक point है P 1,2 point क्या है 1,2 एक दूसरा point है Q दूसरा point है 2,3 2,3 point इन दोनो points के बीच की हम distance निकालना चाहते है तो distance formula हमारे पास है देखी x1, y1 x2, y2 दो points है distance formula से हम P Q distance निकाल सकते हैं under root of x2 minus x1 मतलब 2 minus 1 whole square plus 3 minus 2 का whole square इसका मतलब आ गया ये कितना 1 का square 1, 1 का square 1, 1 का square 1, 1 plus 1 root 2 unit root 2 unit तो 2 points के बीच का distance कितना आ गया root 2 units आ गया इसी तरीके से कहीं भी coordinate excesses में 2 points given हो तो हम उन 2 points के बीच का distance निकाल सकते हैं अब अगली बात क्या आती हमारे दिमाग में distance हो गया sir, point हो गया 2 points को join कर दिया, एक line बन गई और line जो बन गई तो हमने 2 points के बीच का distance निकाल लिया D, अगली बात क्या है अब दिमाग बहुत खुराफ आती है तो हम सांत नहीं बैठते कि distance निकाल लिया तो खुश है, नहीं बिल्कुल नहीं हम कह रहे हैं इसी line पर क्योंकि point तो हर जगा होगे तो इस line पर कोई और point है मान लिजी कोई और point है इस line पर, एक point हम define कर रहे है R R point तो R point का coordinate कुछ होगा कुछ भी coordinate हो सकता है इसका, in general कुछ भी हो सकता है तो xy मान लेते है xy general ठीक है, तो ये point इस line को किस ratio में divide करेगा ये निकालना है, है ना इस, ये point, इस line को किस ratio में divide करेगा हम कह रहे है, m is to n ratio में अगर divide करेगा, तो section formula की बात होगी वहाँ पर इसके आगे discuss करते हैं, चलिए तो अब हम discuss करने वाले है section formula, जैसे कोई एक point R है, देखे, दो points PQ को join किया तो एक line बनी, इसके बीच में कोई एक point है R, कहीं पर भी PQ के बीच में एक point है R, जिसका हम coordinate कह रहे हैं क्या है, X, Y तो R इस line PQ को m is to n ratio में divide कर रहा है, किस ratio में divide कर रहा है, m is to n ratio में divide कर रहा है तो जो point R है इसका coordinate कैसे निकालेंगे उसके लिए हमारे पास है section formula section formula कहता है for internal division and for external division, अब इसको समझो बात को, जबो PQ point के बीच में कहीं line कोई point R पढ़ रहा है, तो इसको internally divide कर रहा है, तो जब internally divide करेगा, तो हम उसके लिए X और Y coordinate जो है, R point के जो coordinate है, X और Y, इन के लिए formula है, M X2 plus N X1 upon M plus N, M Y2 plus N Y1 upon M plus N, where M is to N क्या है, ratio है, जिस ratio में ये point divide कर रहा हो, इस line segment PQ को, है न, X1 Y1 क्या है, coordinate of point P है, X2 Y2 क्या है, coordinate of point Q है, ठीक है, अगर यहीं पर बात करे, external division की for external division external division क्या है भई, कोई नई बात आ गई क्या, तो नई बात नहीं है देखो, ये कोई line है, ये point है P, ये point है Q, ठीक है, एक कोई point इस line के बाहर कहीं R लाई कर रहा है, R लाई कर रहा है इसको join कर दिया जा, हलके हलके join कर देता है ठीक, अब देखो, इस P, Q line को externally कैसे divide करेगा जड़ा देखो, तो P से R तक की जो distance है, और R से Q की जो distance है, तो इसको हम कह रहे है, M और N, M और N, तो देखो, R जो है M is to N ratio में इसको divide कर रहा है, externally तो इसके लिए जो formula होता है जो R point का जो coordinate निकालना है हमको, X, Y और P और Q का same वही रहेगा तो इसके लिए जो formula है X is equals to M X2 minus N X1 upon M minus N, तो इस minus लग जाएगा बस और कोई अंतर नहीं है Y Y is equals to M Y2 minus N Y1 upon M minus N है ना, तो अभी तक आपको ये समझ में आ गया होगा, कि section formula कैसे काम करता है इस पर एक question ले लेते हैं, तो आपको और clear हो जाएगा concept, कि section formula कैसे काम करता है तो अब हम discuss करने वाले हैं, question, section formula से related, देखिए क्या कह रहा है, C is a point line on the line segment joining the two points, A और B कोई दो points है, जिनके coordinates given है ये, तो इन दो points के बीच में कोई point है C, कोई point है C, such that A C is equals to two times of B C, इसका मतलब है कि जो A C upon B C is equals to two times of B C, इसका मतलब है कि जो A C upon B C is equals to two times of B C, इसका मतलब है upon one, मतलब जो ratio है, वो कितना है, two or one, two is to one ratio में, ये lines segment A, B को divide कर रहा है, क्या point C divide कर रहा है, तो हमको M पता है, N पता है, क्या पता है, M, M is equals to two, N is equals to one, A के coordinates पता है, B के coordinates पता है, हमें क्या निकालना है, C के coordinates, then the coordinate of C is, तो C का coordinate बहुत आसान है, अब तक सब बचों ने काओगा, सर क्या पढ़ा रहे हैं, एक डम आसान आसान पढ़ा रहे हैं, हाँ अभी आएगा, और भी बहुत सारी चीज़ें आएंगे, देखिए ज़रा, तो C का जो coordinate होगा, X is equals to, यही formula लगा दू, M X2 plus N X1 upon M plus N, यहाँ स लिख लेंगे, M कितना है, 2, X2 कितना है, X2 यह है, 2, plus 1 into minus 3, upon M plus N कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, तो यह कितना हो जाएगा, 4 minus 3 upon 3, यह कितना हो जाएगा, 1 by 3, इसी तरीके से X Y निकाल लेंगे, M Y2 plus N Y1 upon M plus, यह सीधा हो जाएगा, Y2 कितना है, 1, 2, तो कौन सा option हो जाएगा, 1 by 3, 2, यह option साही हो जाएगा, देखो X और Y आगया, तो point C का जो कौडिनेट है, यह कितना हो जाएगा, 1 by 3, 2, बस निकाल आया, section formula से बहुत आसान है, एकदम आसान बात है, NCRT में आप देखेंगे, तो section formula आपको मिल जाएगा, बहुत आसानी से, ठीक है, तो आप बात हो गई section formula की, बात शुरू की थी, हमने एक बिंद उसे, वहां से हम line पर पहुँचे, line दो points के बीच की distance निकाली, उसके बाद section formula की बात की, एक idea दे रहें आपको, कि तीन अलग अलग points कहीं पर हैं, उनको join करोगे, मान लो ये कहीं तीन points है, इन तीनो points को अगर join करोगे, तो क्या बनेगा, सबको पता है ना, कि triangle बनेगा, तीनो points को join करोगे, तो क्या बनेगा, ट्रेंगल बनेगा ना, तो बस इसी की बात आगे करने वाले हैं हम, कि तीन points को join करेंगे, तो जो triangle बनेगा, इसका area कैसे निकालेंगे, फिर इसमें अलग-अलग और भी चीज़ें हैं, वो discuss करेंगे, तो अब जो है, हम तीन points की बात करने जा रहा है, A, B, C, तीन points हैं, किसी coordinate axis में, तो A का coordinate X1, Y1, B का coordinate X2, Y2, और C का coordinate X3, Y3, हमने तीनों के coordinates ले लिए, किसी rectangular axis में, ठीक है, तो अब इस triangle, एक triangle form हुआ, इस triangle A, B, C की बात करें, अगर, triangle A, B, C, जो form हुआ, इसमें हमको क्या-क्या पता है, तीनों के coordinates पता है, तीनों vertices के, A, B, C, तीन vertices हैं, किसी triangle की, तो इनके coordinates हमको पता है, तो जब coordinates पता हो, तो इस triangle का जो area होता है, तो area जो इसका होगा, 1 by 2, उसके बाद एक determinant होता है, अब determinant जिसको solve करना नहीं आता, कोई बात नहीं, ठीक है, हम बता देंगे, घबराने की आप सकता नहीं है, थोड़ा सब्र रखी, ये determinant जो होता है, देखो, x1, x2, x3 पता है, y1, y2, y3 पता है, 111 तीसरे वाले में लगा देंगे, तो जिसने अभी नहीं पढ़ा, जो 11th का बच्चा इसको देख रहा होगा, उसको matrix determinant नहीं पढ़ा होगा, उसने नहीं solve किया होगा, तो कोई बात नहीं, इसको हम general form में भी लिख दे रहे हैं, इसको solve करने के बाद मिलेगा, 1 by 2, x1, y2 minus y3, plus x2, y3 minus y1, plus x3, y1 minus y2, ये जो मिलेगा, ये है area of triangle ABC, देखो x1 पता है, y2, y3, सब पता है न, x2, x3, y1, y2, y3, सब कुछ पता है, इसी determinant को solve करने के बाद ये आता है, अभी आपने determinant क्योंकि सीखा नहीं है solve करना, तो इसलिए आपको नहीं आता है, अभी सीखा भी देंगे इसको solve करना, तो और आसानी से तुम लोग कर लोगे, ये भी नहीं आद रखना पड़ेगा, ये ही याद रहेगा, तो काम हो जाएगा, तो अब अगर आपको area of triangle का formula समझ में आ गया, तो एक question given है, देखिए, क्या कह रहा है कि if area of triangle with the vertices, तीन vertices क्या क्या given है, जो भी vertices given है, हम लिख दे रहे हैं, देखिए, क्या vertices given है, देखो, पहली vertices given है, x, 0, दूसरी given है, 1, 1, और तीसरी given है, 0, 2, तीन vertices है, a, b, c, और इसका area कितना given है, 4 square units given है, मतलब हमारे पास area given है, हमें क्या निकालना है, x की value निकालना है, तो इस formula में put कर दो, area 4 given है, 4 लिख दिया, 1, y, 2, x, 1 ही तो निकालना है, x, 1 ही तो x है, तो इसकी जगा, x लिख दो, y, 2, minus y, 3 करोगे, तो 1, minus 2 मिलेगा, plus x2 कितना है, 1 है, उसके बाद y3 minus y1, 2 minus 0, plus x3 कितना है, 0 है, तो अब 0 है, तो अंदर कुछ भी हो, 0 ही आएगा, उससे मतलब ही नहीं है, ना भी लिखोगे, तब भी चल जाएगा, तब देखो कितना आगया, 4 is equals to 1 by 2, इसको जब solve करेंगे, तो यह कितना आजाएगा, minus x आजाएगा, और यह plus 2 आजाएगा, बस, यह होगा, ज़रा, इसको उफदर multiply कर दो, 8 is equals to minus x plus 2, minus x को इधर लेके आजाओ, x is equals to कितना आगय minus 6 आगया, तो इसकी value कितनी आजाएगी, option given है क्या, minus 6 आगया, तो यह बहुत important note point है, इनको आप ध्यान में रखिएगा, और यह सारे note points याद रखिए, अगली class में हम लोग इसके questions discuss करेंगे, pyqs discuss करेंगे, तो जितना कुछ भी आज हमने पढ़ा है, एक बार पूरा revision अगली class में आके हम इसका question solve करेंगे, pyqs solve करेंगे, ठीक है, thank you so much.